दोस्तों, इस वीडियो में हम कक्षा आठ के तीसरे चैप्टर चतुर्भुजों को समझना, इसकी पहली प्रश्नावली यानी प्रश्नावली तीन दशमलव एक करेंगे। इस वीडियो में हम इस प्रश्नावली के सभी क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे और बाकी प्रश्नावली के सॉल्यूशंस के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट चेक करें और वहाँ पर जो मैं पिछले चैप्टर अपलोड कर चुका हूँ उसके भी आपको वीडियोस मिल जाएंगे। पिछले वीडियोस, पिछले चैप्टर के वीडियोस स्टूडेंट्स को बहुत पसंद आए और मैं उम्मीद करता हूँ कि आगे भी आपको काफ़ी पसंद आएंगे। आप अच्छे से इन वीडियोस को देखें। जैसे मैं हमेशा कहता हूँ कि अगर आप ये वीडियोस अच्छे से देखते हैं तो आपको कहीं भी ट्यूशन पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। बेस्ट क्लास की ट्यूशन आपको यहीं पे ही मिल रही है घर बैठे बैठे। और इस चैप्टर के मैंने परिचय के वीडियोस बनाए हैं जिसमें मैंने बेसिक बेसिक चीज़ें समझाई हैं, तो आप उनको ज़रूर देखना, आपको सारी बेसिक चीज़ें भी समझ आ जाएंगी। ठीक है, तो शुरू करते हैं। और ये रहा इस प्रश्नावली का पहला प्रश्न। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आकृतियाँ दी हैं और इन आकृतियों का हमें वर्गीकरण करना है इस आधार पर। तो देखो, सबसे पहले साधारण वक्र, इसको हम सरल वक्र भी कहते हैं। अब इनमें साधारण वक्र कौन-कौन से हैं, तो देखो आपको एक बात ध्यान रखना है कि साधारण वक्र बिल्कुल जिनको हम सिंपल कर्व कहते हैं, इसमें लाइन एक दूसरे को नहीं काटेंगे, यानी एक तो ऐसा कभी नहीं होगा। दूसरा ये नहीं होगा कि जैसे जहाँ पे तीन लाइन, you know आप ये जंक्शन देख रहे हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर ये समझो कि टी पॉइंट है, तीन तरफ ये चीज़ जा रही है, इधर भी जा रही है, इधर भी जा रही है, इधर भी जा रही है, ऐसा भी नहीं होना चाहिए, है ना। यहाँ पर जैसे इसमें लाइन एक दूसरे को काट रही है, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि एक ये अंदर की तरफ बना हुआ है, ये बाहर की तरफ बना हुआ है, ऐसा भी नहीं होना चाहिए, तो ये भी नहीं है। तो यानी पहला, दूसरा, पांचवा, छठा एंड सेवन्थ, ये साधारण वक्र है। कौन कौन से नहीं है, ये तीन मैंने आपको बता दिए हैं। अब साधारण होना चाहिए और बंद भी होना चाहिए। तो यहाँ पर आपने देखा ये भी बंद है, ये भी बंद है। बंद का मतलब ये कि सिरे बंद होने चाहिए। जैसे अगर मैं इसकी बात करूं तो इसमें सिरे खुले हो गए ना, खुले नहीं होने चाहिए, बंद होने चाहिए। तो यहाँ पर आ, ये वही, ये सभी साधारण वक्र तो हैं लेकिन साथ में बंद भी हैं। तो यानी पहला, ये दूसरा, पांचवा, छठा और सातवां, तीसरा चौथा नहीं है, आठवां नहीं है। बहुभुज इनमें से कौन से हैं? देखो बहुभुज की क्या कंडीशन होती है। बहुभुज होते हैं, इसमें तीन चीज़ें होनी चाहिए। पहली बात तो रेखाखंड होने चाहिए, यानी मुड़ी हुई, ये मुड़ा हुआ वक्र नहीं होना चाहिए, बिल्कुल सीधी लाइन होनी चाहिए। दूसरा, इसमें ये साधारण होना चाहिए और ये बंद होना चाहिए।
तो अगर हम देखें तो इसमें ये देखो साधारण भी है, बंद भी है और इस ये रेखाखंडों से बना है। आप अगर देखो ये वाला, ये साधारण और बंद तो है बस, लेकिन इसमें रेखाखंड नहीं है, ये तो मुड़े हुए कर्व है, मुड़े हुए वक्र हैं। जैसे ये भी नहीं है, जैसे ये भी नहीं है, है ना। अब यहाँ पर रेखाखंड तो है लेकिन ये साधारण नहीं है, ये एक दूसरे को काट रहे हैं इस तरह से, तो ये भी नहीं होगा। और ये तो खैर नहीं है, यानी ये तो ये ये है पहला और दूसरा, इन्हें बहुभुज कहते हैं। तो बहुभुज में रेखाखंड होंगे, रेखाखंडों से बना होगा साधारण वक्र, साधारण भी होना चाहिए, बंद भी होना चाहिए। अब बहुभुज जैसे मैंने यहाँ पर बता दिया है कि बहुभुज दो है इसमें, है ना। कौन कौन से हैं? केवल पहले और दूसरे। हमें बताने कि उत्तल कौन है और अवतल कौन है। तो उत्तल और अवतल कैसे पता करते हैं? तो उत्तल अवतल ये होता है कि जिसमें जो विकर्ण है अगर वो बाहर चला गया, जैसे ये विकर्ण हमने बनाया और ये इस आकृति के बहिर्भाग में बन गया, तो ये अवतल होगा। यानी जो पहला वाला है ये अवतल है। अगर मैं उत्तल की बात करूँ तो यहाँ पे ये दूसरा वाला उत्तल है, क्योंकि यहाँ के जो सभी विकर्ण हैं ये इसके अंदर ही बनेंगे। एक विकर्ण ये है, ये इसके अभ्यंतर में बना यानी अंदर की तरफ बना, दूसरा विकर्ण भी अंदर की तरफ बना, लेकिन इसमें ये विकर्ण बाहर बन गया है। तो एक भी विकर्ण अगर बाहर बन जाता है तो हम कहते हैं कि ये अवतल बहुभुज है। तो ये सब हो गया क्लियर। दूसरा क्वेश्चन आप देख सकते हैं, निम्नलिखित प्रत्येक में कितने विकर्ण हैं। तो सबसे पहले उत्तल चतुर्भुज, उत्तल चतुर्भुज बनाते हैं। तो अगर हम ऐसे एक चतुर्भुज बनाएं, ये बिल्कुल उत्तल चतुर्भुज है, है ना, क्योंकि इसके सभी विकर्ण अंदर की तरफ बनेंगे। तो यहाँ पर एक विकर्ण ये हो गया। विकर्ण कैसे बनते हैं? शीर्षों को मिलाते हैं, बस आसन्न शीर्ष मत मिलाना, लगातार वाले शीर्ष मत मिलाना, बाकी शीर्ष मिलाना। ये तो ये दो विकर्ण हैं, तो इसमें विकर्णों की संख्या दो। अब हमारे पास है एक समषटभुज, तो समषटभुज बनाते हैं पहले तो ये। अब इसके विकर्ण बनाते हैं, तो ध्यान रखना विकर्ण वैसे डॉट लाइन से बनाते हैं, लेकिन थोड़ा सा बिल्कुल साफ सुथरा बने तो मैं डार्क लाइन बनाऊंगा, डॉटेड नहीं बनाऊंगा, बट आपको डॉटेड बनाना है। तो विकर्ण क्या होते हैं, दो शीर्षों को मिलाएंगे, लेकिन आसन्न शीर्षों को मत मिलाना, क्योंकि अगर आपने लगातार शीर्षों को मिलाया तो वो तो आ, वो तो भुजा बन जाएगी, विकर्ण तो बनेगा नहीं। तो यहाँ पर एक विकर्ण है ये, गिनते रहना साथ में, ठीक है ना, बाद में कहीं कंफ्यूजन ना हो। एक ये बना, दूसरा ये है, और तीसरा ये है। अब अब हम दूसरे बिंदु से शुरू करते हैं, A B C D E F. तो शीर्ष ए से हमने बनाए, तीन बने, शीर्ष बी से बनाते हैं। तो एक तो ये है, दूसरा ये है, तीसरा ये है। कितने बने? छः बन गए टोटल, है ना? तीन ये और तीन ये, छः। अच्छा, अब सी से बनाते हैं तो ये है सातवां, ये पहले ही बना हुआ है, ये सातवां और ये आठवां। अच्छा, अब डी से बनाते हैं तो दो तो पहले बने हुए हैं, एक ये नवा, नाइन्थ, और ई से भी सारे पहले बने हुए हैं, एफ से भी बने हुए हैं, तो इसमें विकर्णों की संख्या नौ हो गई। अगर यहाँ पर नाम आप देना चाहो तो दे सकते हो कि नौ कौन कौन से विकर्ण है। तो यहाँ पर आप कह सकते हो कि भाई ए सी है, फिर ए डी है, फिर ए ई है, यहाँ पे बी डी है, बी ई, बी एफ, फिर सी से सी एफ, सी ई, फिर डी से डी एफ। नौ हो गए ना, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, हाँ बिल्कुल। ये तो ये नौ विकर्ण बनेंगे समषटभुज में। और जैसे यहाँ पर अगर मान लो कि यहाँ नाम देने होते आपको तो आप आराम से नाम दे देते, एक ए सी है और दूसरा बी डी है। त्रिभुज में कितने होंगे? तो त्रिभुज जो है ये बनता है इस तरह से। अब त्रिभुज में सारे के सारे जो इसके शीर्ष हैं ये ये आसन्न हैं, लगे हुए हैं। अगर सभी शीर्षों की बात करें तो ये सभी लगे हुए हैं, तो इसमें कोई विकर्ण ही नहीं बनेगा, ये ज़ीरो है, शून्य। तो यहाँ पे विकर्णों की संख्या हो जाएगी ज़ीरो। ठीक है। क्वेश्चन नंबर तीन आप देख सकते हैं, उत्तल चतुर्भुज के मापों का योगफल क्या होता है। देखो, उत्तल चतुर्भुज होते हैं एक ऐसा चतुर्भुज जिसमें सभी विकर्ण अंदर की तरफ होते हैं, यानी इस प्रकार से। दूसरा पहचानने का तरीका यह है कि जो सभी कोण इसके हैं ये 180 से कम होते हैं, ये उत्तल चतुर्भुज होता है, इसके सभी कोण 180 से कम होते हैं। यानी अगर मैं इस प्रकार का चतुर्भुज बनाता हूं, इस प्रकार का, तो ये उत्तल नहीं है, ये अवतल है। इसका कारण ये है कि इसका एक अंतःकोण 180 से बड़ा है, ये ऐसे मुड़ा हुआ है। दूसरा पहचानने का तरीका ये होता है कि इसके विकर्ण जो हैं ये सभी अंदर की तरफ होते हैं। आप देखो, अगर विकर्ण, एक विकर्ण ये है, ये चतुर्भुज के अंदर बनता है, ये भी चतुर्भुज के अंदर है, लेकिन यहाँ पर अगर मैं विकर्ण बनाना चाहूँ तो एक विकर्ण ये बाहर बन गया है, भले ही दूसरा विकर्ण अंदर है, लेकिन एक विकर्ण एक विकर्ण ये बाहर बन गया है। तो विकर्ण जिसका बाहर बनता है वो अवतल चतुर्भुज होता है। अब इसमें जो है ये इसको ए बी सी डी नाम देते हैं। तो चारों अंतःकोणों का योग क्या होता है? 360 होता है, यानी angle A plus angle B plus angle C plus angle D, ये क्या होता है? 360 अंश होता है। चतुर्भुज, उत्तल चतुर्भुज। अब वो कह रहे हैं कि क्या अवतल में भी सेम होता है? उत्तल अगर ना हो, अवतल हो तो क्या सेम होता है? तो बिल्कुल इसमें भी सेम होता है। तो हम ये कहेंगे कि यहाँ पर भी कोणों का योग 360 होगा, अंतःकोणों का योग, अंतःकोण का हो या सीधा कोण कह दो, यहाँ भी 360 होता है। अब इस, इसको सिद्ध करने का एक तरीका है, क्या है देखो, एक लाइन ये खींचो, आप इसको विकर्ण मान सकते हो, ये हमने ये खींच दिया है, ये है ए बी सी डी। इसके जो अंदर के कोण हैं यहाँ पर, इसको कोण एक ले लेते हैं, ये कोण संख्या दो, ये कोण संख्या तीन, ऐसे यहाँ पर ये कोण संख्या चार है, ये पाँच और ये छठा कोण है, है ना। अब आप जानते हैं, अब दोनों अलग अलग त्रिभुजों को लो। अगर मैं एंगल वन, एंगल टू और एंगल थ्री की बात करूं तो तो 180 अंश होगा, क्योंकि त्रिभुजों के तीनों अंतःकोणों का योग 180 होता है। दूसरे त्रिभुज में देखो, पहले में तो हमने देख लिया, दूसरे में देखो, दूसरे में फोर फाइव सिक्स, इसको मिलाया, ये भी 180 हुआ, क्योंकि दूसरा भी तो त्रिभुज है। लेकिन जब हम दोनों को मिलाएंगे तो क्या बनेगा? ये बनेगा angle one plus angle two plus three plus four plus five plus angle six, ये हुआ 360। अब यहाँ पर देखो थोड़ा सा, अगर हम एक और चार को इकट्ठा करें, अच्छा दो को नहीं करना इकट्ठा, और यहाँ पर तीन और पाँच को इकट्ठा करें, फिर छः को भी अलग रख देना है। तो अब देखो एंगल एक और एंगल चार अगर हम दोनों को मिला दें तो एंगल ए बनेगा, एंगल दो एंगल बी है, फिर एंगल सी जो है तीन और पाँच को मिला के वो पूरा ही सी बनेगा, और ये एंगल सिक्स जो है वो एंगल डी है, 360। तो आ गया ना, फिर से 360 आ गया।
तो बिल्कुल इससे हम क्या निष्कर्ष पर पहुंचे कि चाहे उत्तल नहीं भी हो तो भी चतुर्भुज के चारों कोणों का योग 360 अंश होगा। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपके समझ आ गया होगा। क्वेश्चन नंबर फोर आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब ये देखो बहुत अच्छी चीज़ है, ये आपको ध्यान में भी रखना है, इस क्वेश्चन में कुछ जानकारी दी है। देखो यहाँ पर है क्या, पहले आप ये समझो बात, कौन सी बात, क्या बात की जा रही है। जब हम एक त्रिभुज की बात करते हैं तो त्रिभुज, ये त्रिभुज आप देख सकते हैं, त्रिभुज में तीनों कोणों का योग क्या होता है, ये होता है 180 अंश, ये आपको पता होना चाहिए। तो त्रिभुज के लिए तो आसान है, लेकिन जब भुजाओं की संख्या बढ़ती जाती है बढ़ती जाती है तो क्या करें, तो उसके लिए इन्होंने यहाँ पे टेक्निक बताई है। क्वेश्चन में भी उन्होंने कुछ चीज़ें समझा रखी हैं, तो बड़ी अच्छी बात है ये। यहाँ पे ये आपको सीखने को मिलेगा और उसके बाद में अलग से क्वेश्चन भी उन्होंने पूछा है। तो यहाँ पर जब किसी बहुभुज में चार भुजाएं होंगी यानी चतुर्भुज, तो उसके कोणों का योग क्या होगा, तो देखो यहाँ पर हम क्या करेंगे कि इस चतुर्भुज को एक विकर्ण डालकर दो दो त्रिभुजों में बांट देंगे। ये दो अलग अलग त्रिभुज हो गए हैं, है ना। अब एक त्रिभुज के कोणों का योग तो आपको पता है 180 है, दूसरे त्रिभुज के कोणों का योग भी आपको पता है वो भी 180 होता है। तो पूरे चतुर्भुज का कोणों का योग क्या हो गया, यानी 180 इसका, 180 इसका, इसलिए इसमें दो से गुणा कर दिया है, है ना। समझ आ गया आपको। अगर भुजाओं की संख्या पाँच हो फिर क्या करें, तो देखो पाँच जिसमें भुजाएं होंगी उसको हम तीन त्रिभुजों में बांट सकते हैं, है ना। यहाँ पर पांच भुजाएं हैं इसलिए तीन त्रिभुज बन गए हैं, और ये भी 180, ये भी 180, ये भी 180। तो जब आप सभी कोणों का योग करेंगे तो क्या होगा, तीन त्रिभुजों के कोणों का योग के बराबर होगा, क्योंकि तीन त्रिभुज बनते हैं इसलिए तीन गुणा 180 हुआ। समझ रहे हैं। जब छह भुजाएं होंगी और आपसे पूछा जाए कि भाई इन सभी कोणों का योग बताओ क्या होगा, तो आपको करना क्या है कि छह भुजाओं के आकृति में जो षटभुज होता है उसमें कितने त्रिभुज बनेंगे, तो उसमें इस प्रकार से आप देख सकते हैं चार त्रिभुज बनते हैं। अब एक त्रिभुज जो है 180 अंश का होता है कोण, तो चार त्रिभुजों में चार का गुणा कर देंगे। बहुत ही अच्छा तरीका है। फिर से समझो, जैसे ये चतुर्भुज है, अगर आपसे पूछा जाए कि चतुर्भुज के चारों अंतःकोणों का योग क्या होता है भाई बताओ, आपको ये पता है कि चतुर्भुज को हम दो त्रिभुजों में बांट सकते हैं। अब एक त्रिभुज 180 होता है तो दो त्रिभुज जो हो गए 180 गुणा दो, तो यानी 360। ये तरीका है। तो करना क्या होता है कि जितनी भी भुजाएं हैं, जितनी भी भुजाएं हैं उसमें दो माइनस कर दो, जितनी भी भुजाएं हैं उसमें दो माइनस कर दो और 180 का उसमें गुणा कर दो। ये तरीका है।
अब प्रश्न ये और ये कोण अंतःकोणों के योग की बात हो रही है, ठीक है। तो बहुभुज के कोणों के योग के बारे में आप क्या सक, कह सकते हैं जिसकी भुजा की भुजाओं की संख्या निम्नलिखित है। तो यहाँ पे चार अलग अलग क्वेश्चन आप मान सकते हैं। जो ए है इसमें भुजाओं की संख्या है सात, तो कोणों का योग क्या होगा? हम क्या करेंगे, देखो फॉर्मूला है एन माइनस टू इंटू एक सौ अस्सी, तो ये हो जाएगा सेवन माइनस टू इंटू एक सौ अस्सी। जितनी भुजाओं की संख्या उसमें दो माइनस कर देने हैं और एक सौ अस्सी का गुणा कर देना है, तो ये हुआ नौ सौ। जिसमें भुजाओं की संख्या आठ है तो कोणों का योग क्या होगा, तो फिर वही करना है कि आठ में दो माइनस कर देने हैं, एक सौ अस्सी का गुणा कर देना है, छः गुणा एक सौ अस्सी, अठारह छक्के एक सौ आठ, इतना अंश हो गया है। अच्छा, फिर सी वाला जो पार्ट है इसमें एन है दस, कोणों का योग दस है, तो योग क्या होगा, कोणों का सॉरी भुजाओं की संख्या दस है तो कोणों का योग क्या होगा, तो दस में से हम दो को माइनस करेंगे और एक सौ अस्सी का गुणा कर देंगे, यानी आठ गुणा एक सौ अस्सी, यानी यह हुआ अठारह आठ एक सौ चवालीस अंश। तो ये आंसर आ गए हैं। और चौथा एन वाला क्या होगा, तो वो तो यहीं पे मैंने लिख दिया है, डी तो यहीं पे ही है, क्योंकि वो ये चाह रहा है कि हम सीधे फॉर्मूला ही लिख दें। ये हो चुका है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ आया होगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है, सम बहुभुज क्या है? एक सम बहुभुज का नाम बताइए जिसमें तीन भुजाएं, चार भुजाएं या छह भुजाएं हों। तो सबसे पहले सम बहुभुज क्या होता है? एक ऐसा बहुभुज जिसमें सभी कोण और सभी भुजाएं आपस में बराबर हों। तो आप जान, जैसे मैं अगर इसकी बात करूं तो इसमें चारों भुजाएं बराबर हैं, लेकिन चारों कोण बराबर नहीं हैं, ये और ये आपस में बराबर नहीं है, तो ये सम बहुभुज नहीं होगा। चारों सभी कोण और सभी भुजाएं बराबर होनी चाहिए आपस में। अच्छा, अब देखो हम एक समबहुभुज बनाएंगे जिसमें तीन भुजा हों, तो ये बन गया है ना। वैसे क्वेश्चन में बनाने के लिए नहीं बता रखा, बट अब ये तीनों भुजाएं आपस में बराबर हैं और तीनों कोण आपस में बराबर हैं, और इसको क्या कहते हैं आप जानते हैं, इसका नाम क्या है? ये है समबाहु त्रिभुज। समबाहु त्रिभुज नाम है इसका। अब चार भुजाओं वाला बनाएंगे तो चार भुजाओं में चारों भुजाएं बराबर होनी चाहिए, चारों कोण बराबर होने चाहिए। तो यहाँ पर ये चारों भुजाएं बराबर हैं और चारों कोण बराबर हैं, तो इसका क्या नाम होता है, क्या आप जानते हैं? अगर आपने नाम इसका बता दिया है, वेरी गुड, ये है वर्ग। और जिसमें छह भुजाएं हों, तो जो छह भुजाएं होंगी यहाँ पे ये सभी भुजाएं आपस में बराबर हैं और ये सभी कोण आपस में बराबर हैं। ध्यान रखना, मैं बस आपकी सुविधा के लिए बना रहा हूँ, क्वेश्चन में ये नहीं बोल रखा है कि आपको बनानी है आकृति, कहीं आप एग्जाम में आकृति बनाने पे लग जाओ, नहीं, केवल पूछा है कि नाम बताइए। तो देखो जिसमें छह भुजाएं होती है इसका नाम है समषटभुज। सम षडभुज ये नाम है इसका, ठीक है। तो I hope आपको समझ आ गया होगा, ये सभी पार्ट भी हल हो चुके हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, यहाँ पर आप ये आकृति देख सकते हैं, इनमें हमें x का मान ज्ञात करना है। तो यहाँ पर जैसे ये है, यहाँ पर x का मान ज्ञात करना है, ये है, ये सब, ठीक है। तो करते हैं वन बाय वन। सबसे पहले ये है, सबसे सरल, सबसे आसान। तो यहाँ पर हम कौन सा, कौन सी प्रॉपर्टी लगाएंगे? देखो चतुर्भुज के चारों कोणों का योग 360 अंश होता है। तो यहाँ पर जो सभी कोण हैं योग, कोणों का योग लिखो या लिखो चतुर्भुज के कोणों का योग, ये होता है 360 अंश। तो यहाँ पर हम लिखेंगे एक 50 है, एक 130 है, है ना, ये चारों एक दो तीन, ये एक 120 है और एक x है। अब इन तीनों को प्लस करेंगे तो यह आ जाएगा कितना, ये हुआ ढाई सौ, तीन सौ, तीन सौ प्लस एक्स बराबर तीन सौ साठ, और एक्स आ जाएगा तीन सौ साठ माइनस तीन सौ यानी सिक्सटी डिग्री। तो पहला आंसर तो आ चुका है। अब सेकंड पार्ट करते हैं। यहाँ पे हमारे पास ये आकृति है, यहाँ पे हमें x ज्ञात करना है। अब इसमें समस्या ये है कि हमें ये वाला कोण पता नहीं है, नहीं तो चारों को प्लस करके हम 360 लिख लेते। तो पहला काम तो हमें करना है कि ये वाला कोण ज्ञात करना है। इसको हम नाम दे देते हैं y। अच्छा, सबसे पहली बात तो ये है कि जब भी ऐसी ऐसा बना हो, ये 90 डिग्री होता है, ध्यान रखना। तो जब ऐसा बना होता है ना ये कोने टाइप का, तो ये 90 डिग्री है। तो इन दोनों को प्लस करके होता है 180। एक ही लाइन में जो कोण बनते हैं उनको प्लस करके 180 अंश होता है। तो ये दोनों को प्लस करके 180 है, 90 उस तरफ गया और ये आ चुका है। तो y जो है वो 90 हमारा आ चुका है। यहाँ पे लिखेंगे नहीं, आपकी सुविधा के लिए मैंने लिखा है, ठीक है ना, ये लिखना मत यहाँ पे। अच्छा, अब चारों को हम प्लस करेंगे, एक x है, एक 70 डिग्री है, एक 60 डिग्री है और एक अभी अभी हमने निकाला है 90 डिग्री। इन चारों को प्लस करके 360 अंश होता है। एक्स प्लस सात छः तेरह बाईस, टू ट्वेंटी, और x हो जाएगा 360 माइनस टू ट्वेंटी यानी 140 अंश, और ये आ चुका है। तो I hope आपको ये समझ आ चुका होगा। अब हमारे पास ये आकृति है, यहाँ पर हमें x ज्ञात करना है। अगेन यहाँ पर समस्या ये है कि हमें इन दोनों कोणों के बारे में पता नहीं है, तो कोई समस्या नहीं है, इसको हम y ले लेते हैं और इसको हम z मान लेते हैं। अब पहले y निकालेंगे तो आप जानते हैं कि एक सीधी रेखा है और सीधी रेखा में कोणों का योग 180 अंश होता है। तो यहाँ पर हम 70 और y को प्लस करेंगे तो 180 आएगा और इस प्रकार से हमें y मिल जाएगा 110 डिग्री। तो y हमें मिल चुका है। अब ऐसे ही यहाँ पर z निकालेंगे हम कि z और 60 इनको प्लस करके 180 अंश, तो z हो जाएगा 60 उस तरफ जाएगा माइनस होके ये आ चुका है 120। तो ये दोनों आ चुके हैं। और अब यहाँ पर आपको ध्यान से ये देखना है कि ये चतुर्भुज नहीं, कितनी भुजाएं हैं ये, 1 2 3 4 5, ये पांच भुजाएं हैं, ये चतुर्भुज नहीं है, इस बात का आप ध्यान रखना। तो पंचभुज के कोणों का योग क्या होता है? पंचभुज के कोणों का योग, इसको ज्ञात करने के लिए हमारे पास एक फॉर्मूला है कि जितनी भी भुजाएं हैं उसमें दो माइनस कर दो और 180 का गुणा कर दो। पिछले क्वेश्चन में मैंने बताया था आपको इसी एक्सरसाइज के एक क्वेश्चन में। तो तीन गुणा 180 हुआ और अठारह तिया चौवन, ये हुआ 540 अंश। तो हमें पंचभुज के कोणों का योग मिल चुका है, यानी सभी का योग हमें मिल चुका है। तो अब देखो, एक है 30 अंश, फिर है x, दूसरा भी x, एक फिर y है और z है, इन सबको मिला के आएगा 560। 30 x और x को मिला के हो गया 2x और y जो है वो 110 है, z 120 है, और यहाँ पर हो जाएगा 2x प्लस, इनको हम प्लस करेंगे तो 110, आ, कितना हुआ ये 200, 230, 260 बराबर 540। तो यहाँ पर 2x हो गया है 540 माइनस 260, ये हुआ माइनस करके 280 और x आ जाएगा 280 में दो से भाग देंगे क्योंकि टू नीचे जाएगा और 140 आ जाएगा, 140 अंश ये आ चुका है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये समझ आ गया होगा। यहाँ पर यह आकृति है और इसकी सभी भुजाएं बराबर हैं, तो यह बताने का यहाँ पर प्रयास किया गया है कि ये सभी भुजाएं बराबर हैं, यानी ये एक सम पंचभुज है और इसके सभी कोण आपस में बराबर हैं। तो ये सभी जो है, ये सभी के सभी कोण आपस में बराबर हैं और सभी एक्स हैं। तो यहाँ पर ये पंचभुज है, इसके कोणों का योग क्या होगा? तो जो पीछे हमने किया था, अगर आप पिछला क्वेश्चन देखें तो यहाँ पे भी पंचभुज था, कोणों का योग 540 अंश आया था। यहाँ पर भी वही है कि सम पंचभुज, ये सम पंचभुज है, ठीक है ना, सम के कोणों का योग। तो इसके कोणों का योग जो है वो क्या होगा? जैसे कि मैंने बताया था, भुजाओं की संख्या में से दो माइनस कर दो और 180 का गुणा कर दो, तो यह आ जाएगा तीन गुणा एक सौ अस्सी और ये है 540। पीछे भी हमने निकाला था बट फिर से मैं निकाल देता हूँ। और ये 540 किसके बराबर है? देखो ये सभी बराबर कोण हैं, तो ये सभी को मैं एक्स ले रहा हूँ, क्योंकि I mean x ही लेंगे हम, क्योंकि एक्स क्वेश्चन में ही दिया गया है। तो इन सभी को हम प्लस करेंगे तो ये ये आएगा और ये है five x equals to five forty और एक्स आ जाएगा, पाँच से भाग देंगे एक सौ आठ आ जाएगा। ये आंसर आ चुका है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, यहाँ पर हमें x plus y plus z ज्ञात करना है और बी बी में भी ऐसा ही है। पहली बात तो ये है कि इसमें अगर आप x देखें, x ये है, y और z ये तीनों के तीनों क्या हैं, बहिष्कोण हैं। यहाँ पर अगर आप देखें x, y, z, w चारों बहिष्कोण हैं, तो सभी बहिष्कोणों का योग 360 अंश होता है, चाहे कितनी भी भुजाएं हों। यानी इसका उत्तर भी 360 अंश आना चाहिए और इसका उत्तर भी 360 अंश आना चाहिए, है ना। लेकिन हम डायरेक्ट ऐसा 360 नहीं लिखेंगे, हमें ज्ञात करने हैं, प्रॉपर कैलकुलेशन करनी है। ओके, तो यहाँ पे फर्स्ट पार्ट लेते हैं, सबसे पहले ए वाला। देखो यहाँ से z निकालना बड़ा आसान है, क्योंकि z और 30 को जब हम प्लस करेंगे तो ये 180 आएगा, और इसका कारण यह है कि यह रैखिक युग्म इसे हम कहते हैं, ठीक है ना, क्योंकि एक ही लाइन पर बने हैं, तो ये है रैखिक युग्म। इनको प्लस करके 180 आता है, तो z आ गया 180 माइनस तीस यानी 150 अंश।
अब हम x निकालेंगे। चलो पहले x निकालना चाहिए था, बट कोई बात नहीं, बात एक ही है। इनको प्लस करके भी 180 आएगा और इसका भी एक ही कारण है। देखो x और 90 है ना, ये दोनों एक ही लाइन में है, यानी ये बना रहे हैं रैखिक युग्म। रैखिक युग्म यानी एक ही लाइन में दो एंगल्स जब होते हैं तो वो रैखिक युग्म होते हैं। अच्छा, और x यहाँ पर आ जाएगा 180 माइनस नाइन्टी, यानी ये हुआ 90 डिग्री। अच्छा, y निकालने का तरीका देखो, y निकलेगा कैसे? इस एक गुण है, एक प्रॉपर्टी है कि जो बहिष्कोण होता है किसी त्रिभुज में, वह सामने के दो अंतःकोणों के योग के बराबर होता है। तो यहाँ पर y आना चाहिए 30 प्लस 20, बहिष्कोण प्रमेय, और इस प्रकार से ये 120 आ चुका है। तो अब हम तीनों को प्लस करेंगे, x plus y plus z ये हो जाएगा 150 प्लस 90 प्लस 120 और ये प्लस करके 360 अंश आएगा। ठीक है, ओके। और अब यहाँ पर है, तो यहाँ पर देखो आ, ये निकालना फिर से आसान है। यहाँ से z निकलेगा, यहाँ से y निकलेगा, यहाँ से x निकलेगा। थोड़ा कष्ट हो सकता है w निकालने में, ओके, लेकिन वो भी मुश्किल नहीं है। उसके लिए हम ये वाला एंगल पहले निकालेंगे, है ना। तो बहुत सब कुछ सरल है आपके सामने, कोई मुश्किल नहीं है। इसको हम नाम देते हैं एंगल यू। तो एंगल यू हमें पहले निकालना है, आ, नहीं ये बाद में निकालेंगे हम, चाहे पहले निकाल दो, बात एक ही है, चलो पहले निकाल देते हैं। देखो चारों अंतःकोण का योग तो 360 होता है, ये आप जानते हैं। तो u plus साठ प्लस अस्सी प्लस एक सौ बीस, ये तो है 360, क्योंकि चतुर्भुज के चारों कोणों का योग 360 अंश होता है, सीधी बात है ये। यहाँ प्लस करेंगे, ये हुआ 140, 260, और u हमें मिल चुका है 360 माइनस दो सौ साठ यानी 100। तो ये 100 आ चुका है, यहाँ पे लिखना मत, बस मैं आपकी सुविधा के लिए लिख रहा हूँ। 100 आ चुका है। और अब हम एक एक करके सभी निकालेंगे। पहले x निकालते हैं, तो देखो x और 120 को हम प्लस करेंगे तो एक, एक सौ अस्सी आएगा। कारण क्या है कि रैखिक युग्म बनाते हैं, एक ही लाइन में दोनों कोण हैं।
तो x इस तरह से उस तरफ जाएगा तो माइनस होकर ये साठ अंश आ चुका है। अब y सेम कहानी y के साथ है, y और अस्सी को प्लस करेंगे हम तो ये क्या आएगा एक सौ अस्सी, फिर से कारण फिर से वही रैखिक युग्म, तो y इससे आ जाएगा सौ, है ना, उस तरफ जाएगा माइनस हो जाएगा। अब निकालते हैं z, तो z और साठ को मिलाकर यहाँ पर फिर से एक सौ अस्सी है, तो z और साठ को मिलाया एक सौ अस्सी आया, कारण वही रैखिक युग्म, z निकला साठ उधर गया तो एक सौ बीस अंश, तो एक्स वाई जेड मिल गए हैं। और अब W वाला केस है जो ये वाला, यहाँ पर भी वही है, W और U को प्लस करेंगे, यानी हंड्रेड और U को प्लस की, W को प्लस किया तो एक सौ अस्सी आया तो W हो गया अस्सी। और अब चारों को चारों को हमें प्लस करना है, X plus Y plus Z plus W। X है अपना साठ, Y है सौ, Z एक सौ बीस और W है अस्सी, है ना। ये चारों प्लस किए एक सौ साठ, दो सौ साठ, दो सौ अस्सी, तीन सौ साठ, हो गया तीन सौ साठ अंश ये, ठीक है। ऑलराइट, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये सभी क्वेश्चंस अच्छे से समझ आए होंगे। इस चैप्टर के बाकी एक्सरसाइजेज और अन्य चैप्टर्स के एक्सरसाइज के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट चेक करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, टेक केयर।